C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। Adhyay-4, Saral Samikaran, पृष्ठ 90। Prashnawali 4.1। 1। निम्नलिखित सारणी के अंतिम स्तंभ को पूरा कीजिए। सारणी के स्तंभ हैं क्रम संख्या, समीकरण, चर का मान। बताइए कि समीकरण संतुष्ट होती है या नहीं, हाँ या नहीं। 1। X जमा तीन बराबर शून्य, x बराबर तीन डैश। 2। X जमा तीन बराबर शून्य, x बराबर शून्य डैश। 3। X जमा तीन बराबर शून्य, x बराबर माइनस तीन डैश। 4। X घटा सात बराबर एक, x बराबर सात डैश। 5। X घटा सात बराबर एक, x बराबर आठ डैश। 6। पाँच एक्स बराबर पच्चीस, x बराबर शून्य डैश। 7। पाँच एक्स बराबर पच्चीस, x बराबर पाँच डैश। 8। पाँच एक्स बराबर पच्चीस, x बराबर माइनस पाँच डैश। 9। M बटा तीन बराबर दो, m बराबर माइनस छः डैश। 10। M बटा तीन बराबर दो, m बराबर शून्य डैश। 11। M बटा तीन बराबर दो, m बराबर छः डैश। 2। जांच कीजिए कि कोष्ठकों में दिए हुए मान दिए गए संगत समीकरणों के हल हैं या नहीं। ए. N जमा पाँच बराबर उन्नीस, n बराबर एक। बी. सात एन जमा पाँच बराबर उन्नीस, n बराबर माइनस दो। सी. सात एन जमा पाँच बराबर उन्नीस, n बराबर दो। डी. चार पी घटा तीन बराबर तेरह, पी बराबर एक। ई. चार पी घटा तीन बराबर तेरह, पी बराबर माइनस चार।
एफ। चार पी घटा तीन बराबर तेरह, पी बराबर शून्य। तीन। प्रयत्न और भूल विधि से निम्नलिखित समीकरणों को हल कीजिए। एक, पाँच पी जमा दो बराबर सत्रह। दो, तीन एम घटा चौदह बराबर चार। चार, निम्नलिखित कथनों के लिए समीकरण दीजिए। एक, संख्याओं x और चार का योग नौ है। दो, y में से दो घटाने पर आठ प्राप्त होते हैं। तीन, a का दस गुना सत्तर है। चार, संख्या b को पाँच से भाग देने पर छह प्राप्त होता है। पाँच, t का तीन चौथाई पंद्रह है। छह, m का सात गुना और सात का योगफल आपको सतहत्तर देता है। सात, एक संख्या x की चौथाई ऋण चार आपको चार देता है। आठ, यदि आप y के छह गुने में से छह घटाएं तो आपको साठ प्राप्त होता है। नौ, यदि आप z के एक तिहाई में तीन जोड़ें तो आपको तीस प्राप्त होता है। पृष्ठ इक्यानवे। पाँच, निम्नलिखित समीकरणों को सामान्य कथनों के रूप में लिखिए। एक, p जमा चार बराबर पंद्रह है। दो, m घटा सात बराबर तीन। तीन, दो एम बराबर सात। चार, m बटा पाँच बराबर तीन। पाँच, तीन एम बटा पाँच बराबर छः। छः, तीन पी जमा चार बराबर पच्चीस। सात, चार पी घटा दो बराबर अठारह। आठ, पी बटा दो जमा दो बराबर आठ। छः, निम्नलिखित स्थितियों में समीकरण बनाइए। एक, इरफान कहता है कि उसके पास परमीत के पास जितने कंचे हैं उनके पाँच गुने से सात अधिक कंचे हैं। इरफान के पास सैंतीस कंचे हैं। परमीत के कंचों की संख्या को m लीजिए।
दो, लक्ष्मी के पिता की आयु उनचास वर्ष है। उनकी आयु लड़की की आयु के तीन गुने से चार वर्ष अधिक है। लक्ष्मी की आयु को वाई वर्ष लीजिए। तीन, अध्यापिका बताती हैं कि उनकी कक्षा में एक विद्यार्थी द्वारा प्राप्त किए गए अधिकतम अंक प्राप्त किए न्यूनतम अंक का दुगुना धन सात हैं। प्राप्त किए गए अधिकतम अंक सत्तासी हैं। न्यूनतम प्राप्त किए गए अंकों को एल लीजिए। चार, एक समद्विबाहु त्रिभुज में शीर्ष कोण प्रत्येक आधार कोण का दुगुना है। मान लीजिए प्रत्येक आधार कोण बी डिग्री है। याद रखिए कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। चार दशमलव चार दशमलव एक। एक समीकरण को हल करना। इस Samika पर विचार कीजिए। आठ घटा तीन बराबर चार जमा एक। समीकरण या Samika चार दशमलव पाँच। Samika चार दशमलव पाँच सत्य है क्योंकि इसके दोनों पक्ष बराबर हैं, प्रत्येक पाँच के बराबर है। आइए दोनों पक्षों में दो जोड़ें। इसके परिणाम स्वरूप हमें प्राप्त होता है एल एच एस बराबर आठ घटा तीन जमा दो बराबर पाँच जमा दो बराबर सात। आर एच एस बराबर चार जमा एक जमा दो बराबर पाँच जमा दो बराबर सात। पुनः Samika चार दशमलव पाँच सत्य है, अर्थात एल एच एस और आर एच एस समान हैं। इस प्रकार यदि हम एक Samika के दोनों पक्षों में एक ही संख्या जोड़ें तो भी वह Samika सत्य होती है। आइए अब दोनों पक्षों में से दो घटाइए। इसके परिणाम स्वरूप हमें प्राप्त होता है एल एच एस बराबर आठ घटा तीन घटा दो बराबर पाँच घटा दो बराबर तीन। आर एच एस बराबर चार जमा एक घटा दो बराबर पाँच घटा दो बराबर तीन।
पुनः वह Samika सत्य है। इस प्रकार यदि हम एक Samika के दोनों पक्षों में से एक ही संख्या घटाएँ तो भी वह Samika सत्य होती है। इसी प्रकार यदि हम एक Samika के दोनों पक्षों को एक ही शून्येतर यानी नॉन ज़ीरो संख्या से गुणा करें या भाग दें तो भी वह Samika सत्य होती है। उदाहरणार्थ, आइए उपरोक्त Samika के दोनों पक्षों को तीन से गुणा करें। हमें प्राप्त होता है एल एच एस बराबर तीन गुणा कोष्ठकों में आठ घटा तीन बराबर तीन गुणा पाँच बराबर पंद्रह है। आर एच एस बराबर तीन गुणा कोष्ठकों में चार जमा एक बराबर तीन गुणा पाँच बराबर पंद्रह है। Samika सत्य है। पृष्ठ बानवे। आइए अब हम उपरोक्त Samika के दोनों पक्षों को दो से भाग करें। एल एच एस बराबर आठ घटा तीन भाग दो बराबर पाँच भाग दो बराबर पाँच बटा दो। आर एच एस बराबर चार जमा एक भाग दो बराबर पाँच भाग दो बराबर पाँच बटा दो बराबर एल एच एस। पुनः Samika सत्य है। यदि हम कोई अन्य Samika लें तो भी हमें यही निष्कर्ष प्राप्त होता है। मान लीजिए कि हम इस नियम का पालन नहीं करते हैं। विशेष रूप से मान लीजिए कि हम एक Samika के दोनों पक्षों में भिन्न-भिन्न संख्याएँ जोड़ते हैं। इस स्थिति में हम देखेंगे कि Samika सत्य नहीं होगी, अर्थात दोनों पक्ष समान नहीं होंगे। उदाहरणार्थ, आइए Samika चार दशमलव पाँच को पुनः लें। आठ घटा तीन बराबर चार जमा एक। अब इसके बाएँ पक्ष में दो जोड़ें और दाएँ पक्ष में तीन जोड़ें। अब नई एल एच एस बराबर आठ घटा तीन जमा दो बराबर पाँच जमा दो बराबर सात है तथा नई आर एच एस बराबर चार जमा एक जमा तीन बराबर पाँच जमा तीन बराबर आठ है।
अब Samika सत्य नहीं है, क्योंकि नई LHS और RHS बराबर नहीं हैं। इस प्रकार यदि हम एक Samika के दोनों पक्षों में कोई गणितीय संक्रिया एक ही संख्या के साथ न करें तो Samika सत्य नहीं हो सकती है। समीकरण एक चरों वाली Samika होती है। उपरोक्त निष्कर्ष समीकरणों के लिए भी मान्य होते हैं, क्योंकि प्रत्येक समीकरण में चर केवल संख्या ही निरूपित करता है। प्रायः एक समीकरण को एक तौलने वाली तराजू या तुला यानी बैलेंस समझा जाता है। एक समीकरण पर एक गणितीय संक्रिया करना इस प्रकार समझना चाहिए जैसे कि तौलने वाली तराजू के दोनों पलड़ों में बराबर बांट डालना या उनमें से बराबर बांट निकाल लेना। एक समीकरण एक ऐसी तौलने वाली तराजू समझा जा सकता है जिसके दोनों पलड़ों में बराबर बांट रखे हों। इस स्थिति में तराजू की डंडी ठीक क्षैतिज रहती है। यदि हम दोनों पलड़ों में बराबर बांट यानी वेट्स डालें तो डंडी अभी भी क्षैतिज ही रहती है। इसी प्रकार यदि हम दोनों पलड़ों में से बराबर बांट हटा लें यानी निकालें तो भी डंडी क्षैतिज रहती है। इसके विपरीत यदि हम दोनों पलड़ों में भिन्न बांट डालें यानी जोड़ें या उनमें से भिन्न बांट निकालें यानी घटाएं तो भी तराजू की डंडी का संतुलन बिगड़ जाता है, अर्थात डंडी क्षैतिज पर नहीं रहती है। यहाँ एक चित्र के द्वारा यही समझाया गया है कि एक संतुलित समीकरण तराजू जैसी है जिसके दोनों पलड़ों में बराबर बांट रखे हों, यानी LHS और RHS। हम यह सिद्धांत एक समीकरण को हल करने में प्रयोग करते हैं। निस्संदेह यहाँ तराजू काल्पनिक है तथा संख्याओं को बांटों की तरह भौतिक रूप से संतुलित करने के लिए प्रयोग नहीं किया जा सकता। इस सिद्धांत को प्रस्तुत करने का यही मुख्य उद्देश्य है। आइए कुछ उदाहरण लें।
पृष्ठ तिरानवे। निम्नलिखित समीकरण पर विचार कीजिए। X जमा तीन बराबर आठ। ये हुआ समीकरण चार दशमलव छह। हम इस समीकरण के दोनों पक्षों में से तीन को घटाते हैं। नई LHS है x जमा तीन घटा तीन बराबर x तथा नई RHS है आठ घटा तीन बराबर पाँच। यहाँ एक चित्र की मदद से इस समीकरण को दिखाया गया है, जहाँ x जमा तीन और आठ एक तराजू के दो बाट हैं। हम तीन को क्यों घटाएँ, कोई और संख्या क्यों न घटाएँ? तीन को जोड़कर देखिए, क्या यह कुछ सहायता करेगा? क्यों नहीं? ऐसा इसलिए किया है क्योंकि तीन को घटाने पर LHS में x रह जाता है। चूँकि इससे संतुलन में कोई परिवर्तन नहीं होता है, इसलिए हमें प्राप्त होता है नई LHS बराबर नई RHS या x बराबर पाँच। यह वही है जो हम चाहते हैं, अर्थात यह समीकरण चार दशमलव छह का एक हल है। इसकी पुष्टि करने के लिए कि यह सही है या नहीं, हम प्रारंभिक समीकरण में x बराबर पाँच रखेंगे। हमें LHS बराबर x जमा तीन बराबर पाँच जमा तीन बराबर आठ प्राप्त होती है, जो RHS के बराबर है। यही हल सही होने के लिए आवश्यक है। समीकरण के दोनों पक्षों में सही गणितीय संक्रिया करने से, अर्थात तीन घटाने से, हम समीकरण के हल पर पहुँच गए। आइए एक अन्य समीकरण लें। X घटा तीन बराबर दस, समीकरण चार दशमलव सात। इस समीकरण को भी एक चित्र के द्वारा प्रदर्शित किया गया है, जिसमें तराजू के दो बाट हैं, x घटा तीन और दस। यहाँ हमें क्या करना चाहिए? हमें दोनों पक्षों में तीन जोड़ना चाहिए। ऐसा करने से समीकरण का संतुलन बना रहेगा तथा LHS में केवल x रह जाएगा।
नई एलएचएस बराबर x घटा तीन जमा तीन बराबर x, नई आरएचएस बराबर दस जमा तीन बराबर तेरह। अतः x बराबर तेरह है जो वांछित हल है। प्रारंभिक समीकरण चार दशमलव सात में x बराबर तेरह रखने पर हम इसकी पुष्टि करते हैं कि यह हल सही है। प्रारंभिक समीकरण की एलएचएस बराबर x घटा तीन बराबर तेरह घटा तीन बराबर दस है। जैसा कि वांछनीय है, यह आरएचएस के बराबर है। इसी प्रकार आइए निम्नलिखित समीकरणों को देखें। पाँच वाई बराबर पैंतीस, समीकरण चार दशमलव आठ, एम बटा दो बराबर पाँच, समीकरण चार दशमलव नौ। पहली स्थिति में हम दोनों पक्षों को पाँच से भाग देंगे। इससे एलएचएस में केवल y रह जाता है। पृष्ठ चौरानवे। नई एलएचएस बराबर पाँच वाई बटा पाँच बराबर पाँच गुणा y बटा पाँच बराबर y। नई आरएचएस बराबर पैंतीस बटा पाँच बराबर पाँच गुणा सात बटा पाँच बराबर सात, अतः y बराबर सात। यही समीकरण का वांछित हल है। हम समीकरण चार दशमलव आठ में y बराबर सात प्रतिस्थापित करके इसकी जांच कर सकते हैं कि समीकरण संतुष्ट हो जाता है। दूसरी स्थिति में हम दोनों पक्षों को दो से गुणा करते हैं। इससे एलएचएस में केवल m रह जाता है। नई एलएचएस बराबर m बटा दो गुणा दो बराबर m तथा नई आरएचएस बराबर पाँच गुणा दो बराबर दस है। अतः m बराबर दस, यही वांछित हल है। आप इसकी जांच कर सकते हैं कि यह हल सही है या नहीं। उपरोक्त उदाहरणों से यह देखा जा सकता है कि समीकरण के हल करने के लिए हमें जिस संक्रिया की आवश्यकता पड़ेगी वह समीकरण पर निर्भर करता है। हमारा प्रयास यह होना चाहिए कि समीकरण में चर पृथक हो जाए। कभी-कभी ऐसा करने के लिए हमें एक से अधिक गणितीय संक्रियाएं करनी पड़ सकती हैं।
इसको मस्तिष्क में रखते हुए आइए कुछ और समीकरण हल करें। उदाहरण पाँच। हल कीजिए। ए तीन एन जमा सात बराबर पच्चीस, समीकरण चार दशमलव एक शून्य। बी दो पी घटा एक बराबर तेईस, समीकरण चार दशमलव एक एक। हल। ए हम समीकरण की एल एच एस में चर n को पृथक करने के लिए एक चरणबद्ध विधि से कार्य करते हैं। एल एच एस यहाँ तीन एन जमा सात है। पहले हम इसमें से सात घटाएँगे, जिससे तीन एन प्राप्त होगा। इससे अगले चरण में हम इसे तीन से भाग देंगे, जिससे n प्राप्त होगा। याद रखिए कि हमें समीकरण के दोनों पक्षों में एक ही संक्रिया करनी चाहिए। अतः दोनों पक्षों में से सात घटाने पर तीन एन जमा सात घटा सात बराबर पच्चीस घटा सात, चरण एक, या तीन एन बराबर अठारह। अब दोनों पक्षों को तीन से भाग दीजिए। तीन एन भाग तीन बराबर अठारह भाग तीन, चरण दो, या एन बराबर छह, जो इसका हल है। बी यहाँ हमें क्या करना चाहिए? पहले हम दोनों पक्षों में एक जोड़ते हैं। दो पी घटा एक जमा एक बराबर तेईस जमा एक, चरण एक, या दो पी बराबर चौबीस। पृष्ठ पिचानवे। अब दोनों पक्षों को दो से भाग देते हैं। दो पी भाग दो बराबर चौबीस भाग दो, चरण दो, या पी बराबर बारह, जो इसका हल है। आपको एक अच्छी आदत विकसित कर लेनी चाहिए, जो यह है कि प्राप्त किए हल की जाँच अवश्य कर लें। यद्यपि हमने यह ए के लिए नहीं किया है, परंतु आइए इस उदाहरण बी के लिए ऐसा करें।
आइए इस हल p बराबर बारह को समीकरण में रखें। एल एच एस बराबर दो पी घटा एक बराबर दो गुणा बारह घटा एक बराबर चौबीस घटा एक बराबर तेईस बराबर आर एच एस। इस प्रकार हल की सत्यता की जांच हो गई। उपरोक्त ए के हल की भी अब आप जांच कर ही लीजिए। अब हम इस स्थिति में हैं कि अप्पू, सरिता और अमीना द्वारा प्रस्तुत किए गए Baudhik Khel पर वापस जाएं और समझें कि उन्होंने अपने उत्तर किस प्रकार ज्ञात किए। इस कार्य के लिए आइए समीकरणों चार दशमलव एक और चार दशमलव दो को देखें, जो क्रमशः अमीना और अप्पू के उदाहरणों के संगत हैं। पहले निम्नलिखित समीकरण पर विचार कीजिए। चार एक्स जमा पाँच बराबर पैंसठ। समीकरण चार दशमलव एक। दोनों पक्षों में से पाँच घटाने पर चार एक्स जमा पाँच घटा पाँच बराबर पैंसठ घटा पाँच, अर्थात चार एक्स बराबर साठ। X को पृथक करने के लिए दोनों पक्षों को चार से भाग देने पर चार एक्स भाग चार बराबर साठ भाग चार या x बराबर पंद्रह, जो वांछित हल है। जांच कीजिए कि यह सही है। अब निम्नलिखित समीकरण पर विचार कीजिए। दस वाई घटा बीस बराबर पचास, समीकरण चार दशमलव दो। दोनों पक्षों में बीस जोड़ने पर हमें प्राप्त होता है दस वाई घटा बीस जमा बीस बराबर पचास जमा बीस या दस वाई बराबर सत्तर। दोनों पक्षों को दस से भाग देने पर हमें प्राप्त होता है दस वाई भाग दस बराबर सत्तर भाग दस या y बराबर सात, जो वांछित हल है। जांच कीजिए कि यह सही है। आप यह अनुभव करेंगे कि ठीक यही उत्तर अप्पू, सरिता और अमीना ने दिए थे। उन्होंने Samikaran banana और फिर उन्हें हल करना सीख लिया था। इसी कारण वे अपना Baudhik Khel बनाकर संपूर्ण कक्षा पर अपना प्रभाव डाल पाए। हम इस पर अनुच्छेद चार दशमलव सात में वापस आएंगे।
पृष्ठ छियानवे। Prashnawali 4.2। एक। पहले चर को पृथक करने वाला चरण बताइए और फिर समीकरण को हल कीजिए। ए x घटा एक बराबर शून्य, बी x जमा एक बराबर शून्य, सी x घटा एक बराबर पाँच, डी x जमा छः बराबर दो, ई y घटा चार बराबर माइनस सात, एफ y घटा चार बराबर चार, जी y जमा चार बराबर चार, एच y जमा चार बराबर माइनस चार। दो। पहले चर को पृथक करने के लिए प्रयोग किए जाने वाले चरण को बताइए और फिर समीकरण को हल कीजिए। ए तीन एल बराबर बयालीस, बी बी बटा दो बराबर छः, सी पी बटा सात बराबर चार, डी चार एक्स बराबर पच्चीस, ई आठ ई बराबर छत्तीस, एफ जेड बटा तीन बराबर पाँच बटा चार, जी ए बटा पाँच बराबर सात बटा पंद्रह, एच बीस टी बराबर माइनस दस। तीन। चर को पृथक करने के लिए जो आप चरण प्रयोग करेंगे उसे बताइए और फिर समीकरण को हल कीजिए। ए तीन एन घटा दो बराबर छियालीस, बी पाँच एम जमा सात बराबर सत्रह, सी बीस पी बटा तीन बराबर चालीस, डी तीन पी बटा दस बराबर छः। चार। निम्नलिखित समीकरणों को हल कीजिए। ए दस पी बराबर सौ, बी दस पी जमा दस बराबर सौ, सी पी बटा चार बराबर पाँच, डी माइनस पी बटा तीन बराबर पाँच, ई तीन पी बटा चार बराबर छः, एफ तीन एस बराबर माइनस नौ, जी तीन एस जमा बारह बराबर शून्य, एच तीन एस बराबर शून्य, आई दो क्यू बराबर छः, जे दो क्यू घटा छः बराबर शून्य, के दो क्यू जमा छः बराबर शून्य।
एल दो क्यू जमा छः बराबर बारह है। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर गौरव मारवा, तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.